नमस्कार मैं हूँ मुकेसरा और आप देख रहे हैं SRB NEWS रुख करते हैं इस समय की प्रमुक खबरों की तरह बिषर के समझति पूर जिले के बीविती पूर बिधान सवाच सेथर के पूर बिधायक राम बालक सिंग्य हम को कोट ने आम से एक्ट की इधारा में दोसी पाया है मिरी जनकाली के अनुसार बीबूती पूर बिदान सवाचित के पूरु जदिव बिदायक राम बालक सिंग उनके भाई लाल बाबू सिंग को बीबूती पूर थाना कांड संग्या बासवडबर्था दोजार मामले में दोसी पाते हुए कोट ने गिरफतारी कादिस जारी किया पूर बिदायक उनके भाई पर वर्ष 2000 में माकसवादी कमिनिस पार्टी कारकरता ललन सिंग पर कातिलाना हमला कारोप लगा है जिसमें माक्षवादी कम्यून्स पार्टी के करकरता ललन सिंग जखमी हो गए थे और उनका हाथ पूरी तरह से जखमी होने के बाद किसी काम का नहीं रहा उनके हाथ के मुडिया नस्ट हो गई थी बताया गया कि कम से कम साथ वर्ष की सजा है लेकिन उसमें कम से कम तीन या तीन से अधिक साल की सजा होना तय है जिसके बाद पुर्व जदू विधायक राम बालक सिंग को ग्रिफतार कर लिया गया है एड़ीजे थर्ड प्रणो जहांके आदेश पर सजा की बिंदू पर आगे कि सुनवाई 13 नुमूमर 2021 को होगी क्या माम्रा था नहीं हम कर दो है क्या मार्वित्य करने वाले को राइजिटी के आलावा कि भोई ने सकता और इर्शिया दुलेस का है राईजिटी से प्रेरित केस है इसने भें पूसिते हैं